पंजाबी दी क्लास आज असी पंजाबी दी क्लास विच पंजाबी दी पाठ पुस्तक सुनेरी सवेर विच्चों पार्ट ग्यारा दुशेरा जोकी पेज नंबर 62 ते है पढ़ांगे एस पार्ट नूँ पढ़न तो पहला आओ मैं तोहां नूँ एस पार्ट बारे कुछ जान करी देयां एस पार्ट विच पंजाबी दी अध्यापका नवजोद कौर बच्यानू दुशेरे दे त्युहारनू मनाउं दे कारण दस के नेक काम करण अते बुराईतों दूर रहन दी सिख्या देंदे हन अध्यापका जी दे पुछन थे हर नूर अते अवलीन दस देहन की ओ अपने पिता जी दे नाल दुशेरे दा मिला वेकन गए ते मेले विच बहुत पीर सी ओथे बहुत दुखाना वी सन मेले विच रावन मेगनात अते कुम्ब करण दे पुतले वी सन अध्यापका जी ने विद्यार्थियानू दुशेरा मनां दे कारण बारे दस्या अध्यापका जी ने दस्या लंका दे राजा रावन ने शिरी राम संदर जी दी पत्नी सीता जीदा अपहरन कार ले आसी राम जी रावन नो मार के अपनी पत्नी सीता जीदा वापस लेके आये सन ऐस लई ही दुशेरे दा त्योहार मनाया जान दा है दुशेरे वाले दिन रावन उस दे पुत्तर अते परादेवी पुतले साडे जान दे हैं एह त्योहार सानु नेकी दी बदी उत्ते जितदा संदेश देंदा है एस दिन ही सिखा दे छेमे गुरू हर गोबिन साहिब जी बवंचा राजया नाल गुवालियर दे किले विच्चो रिहा होके वी दिन मगरो अमरिचसर वापस आये सन अध्यापका जीदी गाल सुनके बच्यानु समझ आ गई कि नेकम करनवालिया दी हमेशा जित हुन्दी है त्याओ हुनेस पाटनु पढ़िये पंजाबी अध्यापका नवजोत कौर जमात विच आये उना ने बच्यानु पुछया बच्यो कल तुसी दुशेरेदा त्योहार मनाया के कार बैट के ही छुटी बिताई पंजाबी अध्यापका नवजोत कौर जी क्लास विच आये ते उना ने बच्यानु पुछया के तुसी दुशेरेदा त्योहार मनाया के कार बैट के ही छुटी बिताई कुछ बच्याने हाविच जुआब दिता जुआब उत्तर आंसर ते कुछ बच्ये चुप बैठे रहे हरनूर बोल्या मैडम मैं अपने पिता जी नाल दुशेरा विखन गया सी कुछ बच्याने ते हाविच जुबा आप दिता ते कुछ चुप बैठे रहे हरनूर बोल्या मैडम मैं अपने पिता जी नाल दुशेरा विखन गया सी अध्यापका जी बोले एहता बहुत चंगी गल है तुम उत्थे की की वेख्या अध्यापका जी ने उसनों पुछिया कि एहता बहुत वधिया गल है चल फिर दस कि तुम उत्थे की की वेख्या हर नूर ने किया मैडम एक खुल्ले मैदान विच तिन वड़े वड़े पुतले बनाये होए सन हर नूर ने मैडम जिदे सवाल दा जवाब जनते होए किया कि एक खुल्ले मैदान विच तिन वड़े वड़े पुतले बनाये गए सन पुतले यानि भुत आईडन मेरे पिता जी ने दस्या सी कि एह पुतले रावन मेगनात अते कुम्ब करन दे सन हर नूर ने मेडम ने दस्या कि खुले मैदान विच तिन पुतले सन ते उस दे पिता जी ने दस्या कि एह रावन कुम्ब करन अते मेगनात दे पुतले अन शाम होंद्या ही एना पुतले अनू आक्र लगा दित्ती गई ते लोग कार वापस मुड़ गए उत्ये बहुत पीड सी ते बहुत दुकान ना लगियां होईयां सन अवलीन बोली मैवी अपने प्रा अते पिता जी नाल मेला वेखन गई सी पर असी पुतले साडन तो पहला ही कार आ गई सी क्योंकि पिता जी केंदे सन की जदों पुतले अनू साडया जान्दा है तां बहुत तेज पटाक के चल दे हन ते पाखदर यानिकी पाचड स्टेंपीड मच जान्दी है एसले असी पहला ही वापस मुड आये सी अवलीन ने भी मैडम नू दस्या कि उह भी अपने प्रा ते पिता जी दे नाल मेला वेखन गई पर पुतले साडन तो पहला ही कार आ गई क्योंकि उसनु उस दे पिता जी ने समझाया कि पुतले नू साडन तो बार बहुत तेज तेज पटाक के चल दे हन ते मेले विच पाजड मच जान्दी है ते ऐसले वो पहले ही मेले तो वापस आ गए अध्यापका जी कैन लगे तुसी मेले बारे ता जान लेया कि उत्थे की हुन्दा है पर किसे नू एह पता है कि दुशेरा मनाया क्यों जान्दा है अध्यापका जी बच्चियां दे जब आप सुनके बहुत खुश होए ते उना ने बच्चिया नू किया कि एता मैनू पता चल गया कि तुसी मेले बारे जान्दे हो पर की तुआ नू पता है कि दुशेरा क्यों मनाया जान्दा है बच्चियों आज जैसी इस पार्टनू एते ही खतम कर दे हां ते असी अगली गलास विच जानांगे कि दुशेरा क्यों मनाया जान्दा है ते तुहाड़ा आजदा काम है कि तुसी इस पार्टनू चंगी तरह पढ़ना है ते इस दी दोहराई करनी है तान वाद